नमस्कार आप देखरें वीके न्यूस मैं शिल्पा गुपता आज सिक्षक दीवस है सिक्षकों के बारे में कहा जाता है कि वो ज्ञान की लौकों जलाते हैं और अज्ञान के अध्यारे को दूर करते हैं लेकिन आज सिक्षक फोड़े जमाने के साथ आधुनिक होते जा रहे हैं इतने आधुनिक की वो परंपराओ और संस्कृती को भी भूलते जा रहे हैं यह तस्वीरे के स्कूल की हैं किसी इंटर्मेडियेट स्कूल की नहीं बलकि नर्सरी या यूं कह लीजिए प्ले स्कूल यहां क्या हो रहा है पोल डांस जी हां पोल डांस कराकर बच्चों का मनुरंजन कराया जा रहा है पोल डांस कैसे होता है और कहां किया जाता है ये आपको बताने ही ज़रूरत नहीं है इसलिए जब ये बच्चों के स्कूल में होगा तो इसका विरोध होगा ही मामलत चीन के स्कूल का है जहां ये डांस करने की इजाज़त खुद प्रिंसिपल ने दी थी किंडर गार्डन नाम के स्कूल में पोल डांस का आयोजन किया गया और इस दौरान डांस के पोल के उपर चीन का जंडा लगा दिया गया गर्मी की छुट्टियों के बाद ब्रेक से लोटे शात्रों के स्वागत के लिए किंडर गार्णन स्कूल के खेल के वैदान में इस कारिकरम का आयोजन किया गया था स्कूल की प्रिंसिपल का कहना है कि इस दौरान 3 से 6 साल की उम्र के 506 और बच्चों के घर से आए 100 पैरेंस मौजूद थे बीडिया रिपोर्ट्स की मताविक डांस परफॉमिस के दौरान कुछ बच्चे पोल्ड डांसर्स की नकल करते हुए भी नजर आये वीडियो के वारल होने के बाद सोशल मीडिया पर लोगों ने इसका विरोध करना शुरू कर दिया कई अभिभावक अपने बच्चों को स्कूल से बाहर लेकर भी निकल गए जिसके बाद प्रिंस्पल पर कारिवाई की गई और उसे नौकरी से निकाल दिया गया आपकी इस बारे में क्या राय है बच्चों के मनुरंजन के लिए अब स्कूलों में फोल्ड डांस करवाया जा रहा है कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर बताए वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें करें